Hello friends, welcome you all on my YouTube channel on environmental science. तो दोस्तों, आज हम Remote Sensing सीरीज़ में सेंसर और उसके टाइप्स के बारे बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ताकि आपको और आपके दोस्तों को मेरे चैनल की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों, इससे पहले हमने दो लेक्चर में Remote Sensing की डेफिनेशन, प्रिंसिपल और कंपोनेंट और segment of remote sensing discuss कर चुके हैं। तो आज हम सेंसर के बारे में डिस्कस करेंगे। सेंसर हमारा क्या होता है? Sensor is a device comprising of optical component और a system and a detector with electronic circuitry that will be used to record the reflected and और emitted energy from the various object. Basically optical component है और जिसमें हमारा एक डिटेक्टर होता है जो हमारी एनर्जी को डिटेक्ट करता है और रिकॉर्ड करता है जो किसी ऑब्जेक्ट से आती है। तो based on source of energy, source of electromagnetic energy, हमारे सेंसर है वो हमें दो टाइप में क्लासीफाई किए गए हैं। पहला हमारा है पैसिव सेंसर, दूसरा हमारा है एक्टिव सेंसर। जो हमारा पैसिव सेंसर है वो यूज़ करता है natural radiation either emitted और reflected from the earth and are called passive sensor. जो हमारा नेचुरल सोर्स ऑफ एनर्जी है जो पैसिव सेंसर यूज़ करते हैं वो है सन। अगर हमारा नेचुरल अकरिंग एनर्जी अवेलेबल नहीं होगा तो पैसिव सेंसर हमारे काम नहीं करेंगे। इसीलिए हमारा जो पैसिव सेंसर है वह जो मेज़रमेंट हमारी ऑब्टेन करते हैं दिन के टाइम ही ऑब्टेन करते हैं, तो रात को हमारे पैसिव सेंसर काम नहीं करते। जैसे हम देख लेते हैं फिगर दोस्तों। फिगर में आप जैसे आप देख रहे हैं जो रेडिएशन हमारी सन से आ रही है वो हमारी अर्थ में ट्रांसमिट हो रही है, अर्थ से फिर वो रिफ्लेक्ट होके अर्थ से हमारी वो रिफ्लेक्ट होके हमारे सेंसर में जा रही है, जो सेंसर उसे डिटेक्ट कर रहा है। तो दोस्तों, अगर हमारा सन नहीं होगा तो हमारी जो रेज़ है कोई सी भी रेज़ सेंसर तक नहीं पहुंचेगी। तो हमारा जो पैसिव सेंसर है उसको सोर्स ऑफ एनर्जी की रिक्वायरमेंट ज़रूरी है। अब देख लेते हैं इसके एडवांटेज। एडवांटेज पहला इसका एडवांटेज है ये स्मॉल साइज़ का होता है क्योंकि इसमें कोई इलेक्ट्रिकल पावर रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो जो इसका स्ट्रक्चर जो हमारा सेंसर होता है इसका साइज भी हम स्मॉल रखते हैं। और जो हमारा ये मल्टीपल वेवलेंथ इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करता है। बेसिकली जो हमारा सोलर रेडिएशन होती है उसमें हमारी more than half UV visible rays होती हैं और उसके अलावा हमारे इंफ्रारेड रेज होती हैं और कुछ हमारी होती है अल्ट्रावायलेट रेज। तो जो हमारे पैसिव सेंसर हैं वो यूजुअली विजिबल, नियर इंफ्रारेड और थर्मा इंफ्रारेड बैंड में ही काम करते हैं, उन्हीं उन्हीं रेज को डिटेक्ट करते हैं। तो हमारे जो एग्जाम्पल हैं पैसिव सेंसर के वो है स्पॉट वन, लैंडसेट वन, ई ये दो सैटेलाइट आप याद कर लीजिएगा दोस्तों। और Remote Sensing में हमारे यूजुअली पैसिव सेंसर हम यूज़ करते हैं। अब हम देख लेते हैं एक्टिव सेंसर। एक्टिव सेंसर क्या होता है? जो emit their own electromagnetic energy which is transmitted from the sensor toward the earth, interact with earth, producing a back scatter of energy and is recorded by the remote sensor receiver. तो जैसे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे जो सेंसर है उस पर खुद का अपना सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, तो वो वहाँ से रेडिएशन सेंड करता है अर्थ में, तो अर्थ में हमारी इंटरेक्शन होता है उस रेडिएशन का, फिर वो रिफ्लेक्ट बैक होके सेंसर में चला जाता है। तो जैसे आप फिगर देख सकते हैं, हमारी जो रेज हैं वो सेंसर से अर्थ की तरफ आई, अर्थ से फिर वो रिफ्लेक्ट बैक होके इंटरेक्ट करके रिफ्लेक्ट बैक करके सेंसर की तरफ चला गई। तो बेसिकली हमें जैसे पता है कि active sensor use their own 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 source of energy for operation, और जो हमारे एक्टिव सेंसर है और डे और नाइट दोनों टाइम हम इसे यूज़ कर सकते हैं। यूजुअली जो हमारे एक्टिव सेंसर जो यूज़ होते हैं, जो एग्जांपल हैं उनके, वो है रेडार सेट और लिस। अब बेसिकली आपको डिफरेंशिएट करना है एक्टिव सेंसर और पैसिव सेंसर में। तो एक्टिव सेंसर हमारा समझिए कैमरा विथ फ्लैश, आपके पास कैमरा है विथ फ्लैश, उस उसका एग्जांपल समझिए आप। अगर आज आप फ़ोटो खींच रहे हैं, अब जब फ्लैश ऑन करा है तो वह एक्टिव सेंसर का एग्जांपल है। अगर आपने फ्लैश ऑफ करके फ़ोटो खींची है तो वह पैसिव सेंसर का एग्जांपल है। तो दोस्तों धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सैटेलाइट के बारे में। तो हमारी Remote Sensing सीरीज़।